Hey guys, welcome to Agriculture IQ. Agriculture IQ में आपका स्वागत है। तो गाइस, आज हम दोबारा एक नई वीडियो के साथ आए हैं। आज हम, आज का लेक्चर है क्राइसेंथेमम और उसका प्रोपगेशन। इससे पहले सात वीडियोस आ चुकी है गाइस DDA SO से रिलेटेड, आप वो ज़रूर देखिए, उसके बाद ही ये देखिए ताकि एक सीक्वेंस बने रहे और आप अच्छे से समझ पाए। तो जल्दी से शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा share करिए और बेल आइकन ज़रूर दबाइए जिससे कि मेरी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो सबसे पहले बात करते हैं क्राइसेंथेमम की, थोड़ा इंट्रो देख देते हैं। Chrysanthemum is a popular cut flower crop of commercial importance known as queen of east. इसे क्वीन ऑफ ईस्ट से कहते हैं। इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं गाइस। क्वीन ऑफ ईस्ट सीधे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। क्राइसेंथेमम को अगर हम थोड़ा तोड़ के देखें तो इसका मतलब है क्रायोस गोल्डन और एंथोस फ्लावर, गोल्डन फ्लावर के नाम से जाना जाता है। It ranks next to rose among cut flower crop of the world. Cut flower में सबसे पहला जो नाम आता है वो रोज़ है, जैसे मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया है। पिछली वीडियो का link गाइज ऊपर आई बटन में दिया है, आप सीधे देख सकते हैं। पर मोस्ट सूटेबल आप स्टार्टिंग से देखिए, स्टार्टिंग से पहला, दूसरा, तीसरा और सात वीडियोस बन चुकी हैं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। नेक्स्ट बात करते हैं इंपॉर्टेंस की। Chrysanthemum is the number one dollar earning flower in the United State and cultivar suitable for growing throughout the year have been evolve there. As you can see guys कि ये एक तो पेरेनियल है, यानी कि सदाबहार है, दो या दो से ज़्यादा साल, तो ये बहुत ही अच्छे फ्लावर्स यहाँ पर शो करता है। The members of National Chrysanthemum Society runs into thousand in several countries. जो यहाँ पर जो मेंबर्स हैं नेशनल क्राइसेंथेमम सोसाइटी के, वो अलग अलग कंट्री में बहुत सारे हैं, जिससे कि इसके विस्तार में बहुत आसानी मिलती है। Large number of cultivars which exhibit wide variation in respect of growth, habit, size, colour and shape of blooms make chrysanthemum suitable for varied purpose. Guys, because of the बहुत ही ज़्यादा उसका ग्रोथ हैबिट, यानी कि वो हर तरीके से इन्वायरमेंट में ग्रो कर सकते हैं, उसके साइज, शेप और जो अलग अलग तरह के कलर है, रंग की वजह से यहाँ पर बहुत सूटेबल माना जाता है क्राइसेंथेमम को। Its erect and tall growing cultivars are suitable for background planting in border and as cut flowers. जो उसका टॉल ग्रोइंग कल्टीवार्स है, वैरायटी और जो उसकी झेलने की पावर है वो बहुत ही सूटेबल अच्छा बैकग्राउंड के लिए बहुत अच्छा माना जाता है कट फ्लावर के। The dwarf and compact growing ones are suitable for front row planting और पॉट कल्चर। तो गाइस जो छोटे प्लांट्स होते हैं वो आगे, यानी कि जो फ्रंट अगर आपका यार्ड है या फिर कोई लेआउट है या फिर लॉन है, तो जो छोटे प्लांट्स हैं वो आगे के लिए बहुत अच्छे रहेंगे, और जो लंबे हैं वो फेंसिंग एज अ फेंसिंग या फिर बाउंड्री के लिए बहुत अच्छे माने जाते हैं। The decorative and fluffy bloom small flowers cultivars are ideal for garland making and hair decoration. The extra large bloom cultivars are prized for their exhibition value. Certain species like Chrysanthemum cineriflora and Chrysanthemum coccineum are cultivated as a source of pyrethrum, a natural insecticide. Guys ये बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, ये जो डार्क बोल्ड ब्लैक से है ये इंपॉर्टेंट है। जो क्राइसेंथेमम सिनेरिफोलियम है और कोसिनम है वो सोर्स है यहाँ पर पायरेथ्रम का एक नेचुरल इंसेक्टिसाइड क्वेश्चन बनने के चांसेस हैं। नेक्स्ट हम देख लेते हैं इसका क्लासिफिकेशन थोड़ा। The genus Chrysanthemum belong to the family Asteraceae. इसको गाइज इंपॉर्टेंट कर दीजिए, Asteraceae. The National Chrysanthemum Society in each country classify the cultivars on the basis of flower character. Flower character के बेस में यहाँ पर देखिए इनका करेक्टराइजेशन किया गया है। Two kinds of floret, ray और डिस्क फ्लोरेट, जो physical shape of florets and the direction of growth and arrangement of florets. Chrysanthemum blooms are divided into 13 different blooms formed by the US National Chrysanthemum Society, which is in keeping with the international classification system. यहाँ पर देखिए 13 डिफरेंट ब्लूम्स में यहाँ पर डिवाइड किया है जो नेशनल क्राइसेंथेमम सोसाइटी है, जिसमें कि यहाँ पर जो ब्लूम्स हैं वो मैनी इंडिविजुअल फ्लावर्स है जिसे फ्लोरेट कहते हैं। जो डिस्क फ्लोरेट्स है are in the centre of bloom, और जो लो रे फ्लोरेट है वो पैरामीटर में होता है। जो रे फ्लोरेट है गाइस वो इम्परफेक्ट होते हैं क्योंकि उसमें से फीमेल होता है, वाइल जो डिस्क फ्लावर है वो कंसिडर परफेक्ट फ्लावर बिकॉज उसमें दोनों मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन रहते हैं। तो गाइस ये इंपॉर्टेंट है, ये आप मार्क कर लीजिएगा कि यहाँ पर जो रे है, रे फ्लोरेट वो इम्परफेक्ट है, क्वेश्चन बनने के चांसेस है। और यहाँ पर देखिए जो डिस्क फ्लोरेट है वो परफेक्ट है, परफेक्ट बिकॉज ऑफ कि उनमें बोथ मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है। नेक्स्ट हम बात कर लें थोड़ा कॉमन नेम की, फ्लोरिस्ट क्राइसेंथेमम जिसे हम डेंड्रोथेमा एक्स ग्रैंडिफ्लोरम एस्टेरेसी यहाँ पर फैमिली हो गई। Modern florist chrysanthemum Dendrothema grandiflorum, former name यहाँ पर है इसका क्राइसेंथेमम एक्स मोरिफोलियम, जो कि ओरिजिनेट हुआ था डेंड्रोथेमा से इंडिकम एंड डेंड्रोथेमा जेपोनिकम। ये कुछ कॉमन नेम है गाइस, इसको भी आपको याद करना है। मैं आपके लिए जूम कर देता हूँ।
कॉमन नेम है फ्लोरिस्ट क्राइसेंथेमम, जिसे हमने अभी पढ़ा डेंड्राथेमम ग्रैंडिफ्लोरम। एनुअल जो क्राइसेंथेमम है वो है डेंड्रा डेंड्राथेमम कोरोनेरियम, और जो पायरेथ्रियम है इंसेक्टिसाइड है वो है टेनेक्टम सिनेरिफोलियम। टेंसी क्राइसेंथेमम है जो उसका है टेनेक्टम मैक्रोफाइलम। नेक्स्ट हम देख लेते हैं इसका ऑर्नामेंटल यूज़ क्या है। Modern cultivated chrysanthemum are showier than their wild relative. जो मॉडर्न जो कल्टिवेटेड क्राइसेंथेमम है बहुत ही ब्यूटीफुल होते हैं नेचर में बजाय उनके वाइल्ड रिलेटिव से। The flower heads occur in various form. जो फ्लावर है बहुत ही अलग अलग तरीके से होता है, जैसे कि जो डेकोरेटिव के लिए भी होता है, पेम्पॉन्स और बटन्स के लिए भी यूज़ कर देते हैं। This genus contain many hybrids and thousand of cultivars develop for horticulture purpose. In addition to the traditional yellow, other colours are available such as white, purple and red. यहाँ पर जो ट्रेडिशनल होता है यहाँ पर क्राइसेंथेमम का वो येलो होता है, पर इसके बजाय बहुत कलर्स अवेलेबल है जैसे कि वाइट, पर्पल और red. The most important hybrid वो है chrysanthemum x morifolium was now name है, जिसे ये यहाँ पर फॉर्मर नेम है जिसे अब बोला जाता है डेंड्राथेमा ग्रैंडिफ्लोरम। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं इनके ग्रुप की। Chrysanthemum are divided into two basic group. A पहला है गार्डन हार्डी और दूसरा है एग्जीबिशन के लिए। जो पहला है गार्डन हार्डी वो पेरेनियल है गाइस, जैसे आपको पता होगा एनुअल, बाइनियल, पेरेनियल। एनुअल एक साल के लिए जो होता है जिनका प्रोडक्शन, प्रोपगेशन और सब कुछ लाइफ साइकिल एक साल तक होती है। बाइनियल दो साल और दो साल से ज़्यादा वो पेरेनियल होते हैं। तो गार्डन हार्डी जो है वो पेरेनियल यानी कि दो साल से ज़्यादा होते हैं। Capable of wintering in most northern latitude. Exhibition variety जो है वो मोस्टली एनुअल होती है एक साल के लिए, इतनी हार्डी और नहीं होती है जैसे कि गार्डन मम्स के। Garden hardies are defined by their ability to produce an abundance of small blooms with little mechanical assistance. जो गार्डन हार्डीज की विशेषता ये है कि वो बहुत सारे फ्लावर्स छोटे-छोटे पैदा कर सकते हैं और यहाँ पर देखिए जो बिना किसी मैकेनिकल असिस्टेंट यानी कि ज़्यादा उनमें ताक झाँक करने की ज़रूरत नहीं है, मतलब बिना किसी हेल्प के बहुत लार्ज मतलब स्मॉल फ्लावर्स प्रोड्यूस कर सकते हैं। और यहाँ पर देखिए वो जो बहुत ही हवा है और तेज़ जो बारिश है उसको भी विद स्टैंड कर सकते हैं, ये उसकी खास बात है। जो एग्जीबिशन वैरायटी है वो यहाँ पर जो बहुत तेज़ हवाएं और बारिश वो स्टैंड नहीं कर पाती है। The exhibition variety can be train to create many artistic form. यहाँ पर एग्जीबिशन वैरायटी को थोड़ी ट्रेन की ज़रूरत होती है, उससे बहुत ही अच्छे आर्टिस्टिकल फॉर्म्स हम क्रिएट कर सकते हैं। Thousand bloom such as standard fans, hanging basket, topiary, bonsai, cascades etcetera.
नेक्स्ट है आपका पॉटेड क्राइसेंथेमम प्रोडक्शन। पॉटेड यानी कि आपको नाम से पता चल रहा है जो पॉट में यहाँ पर जो उगाते हैं क्राइसेंथेमम, उसका प्रोडक्शन कैसे करते हैं। ये मोस्टली प्रोड्यूस होते हैं ग्रीन हाउस में। यहाँ पर नाइट टेम्परेचर जो उसका मेंटेन करते हैं वो 15 से 17 डिग्री सेल्सियस है। गाइस इसको ठीक कर दिया गया 17 degree Celsius and a day temperature between 25 to 27 degree Celsius good for producing export quality potted mums. Potted mixture जो होना चाहिए वो भी पोरस होना चाहिए और वेल ड्रेन्ड होना चाहिए। Potting medium must be free from disease causing organism and insect, ये बहुत ही कॉमन है, यहाँ पर होना चाहिए। Pinching of growing apex has to be done at early stage to make a compact potted plant with more lateral flower. Pinching की गाइस यहाँ पर बात की, हालांकि यहाँ पर आगे बात होगी पर पिंचिंग आप समझ लीजिए। कोई यहाँ पर प्लांट है, यहाँ पर बना देता हूँ प्लांट, प्लांट ये है। तो पिंचिंग यहाँ पर सिंपली किया जाता है, ये जो सेंट्रल बर्ड है उसको थोड़ा तोड़ा जाता है ताकि उससे जो एक्सिलरी बर्ड्स हैं यानी कि अलग-अलग टाइप की जो बर्ड्स हैं वो निकले। जनरली हाइट को मेंटेन करने के लिए किया जाता है पिंचिंग। हम डिटेल में आगे पढ़ते हैं। Pinching is one of the most important operation in chrysanthemum, जैसे कि मैंने कहा पिंचिंग और स्टॉपिंग, इसे स्टॉपिंग भी कहते हैं। पिंचिंग और stopping is the most essential for small flower और स्प्रे क्राइसेंथेमम। जो मेन पर्पस होता है वो रिड्यूस यहाँ पर प्लांट हाइट के लिए और प्रमोट ऑक्सिलरी ब्रांचेस, जैसे कि मैंने कहा था। Done at 14 to 21 days after planting और 8 to 10 centimetre tall plants. Guys इसमें यहाँ पर ये कंडीशन है कि यहाँ पर 14 से 21 डेज प्लांटिंग के बाद यहाँ पर प्रूनिंग पिंचिंग करते हैं, या फिर आपका अगर प्लांट 8 से 10 सेंटीमीटर टॉल हो गया है तो आप पिंचिंग करिए। नेक्स्ट है आपका सॉफ्ट पिंचिंग। यहाँ पर by this pinching the top soft tips of shoot along with 2 to 3 open leaves are removed. Soft pinching यहाँ पर टू टाइप्स की हैं, soft and hard. It means removing a longer portion up to the hard shoot. Next बात करते हैं डिसबडिंग और डाई शूटिंग ऑपरेशन की, जो कि लार्ज फ्लावर और यहाँ पर स्मॉल या मीडियम में होती है। Disbudding is done at the October, ये आपको याद रखना है, अक्टूबर में होती है। Disshooting to reduce the number of branches for improving the size and form of the flower. यहाँ पर डिस शूटिंग जो है वो नंबर ऑफ ब्रांचेस को यहाँ पर जो रिमूव कर देना, कम कर देना। और यहाँ पर डिसबडिंग जो होता है वो सिंपली होता है फ्लावर्स को कम कर देना, तो दोनों अलग अलग हैं। नेक्स्ट है साद at the rate 2000 to 4000 P P M. साद ये यहाँ पर ग्रोथ रेगुलेटर है, यहाँ पर डेमिनोजाइड जिसे कहा जाता है, कॉमन नेम डेमिनोजाइड।
ये रिड्यूस करता है stem length, produce thicker stem. यहाँ पर बहुत ही मोटी जो स्टेम है वो प्रोड्यूस करता है। यहाँ पर फ्लावर का कलर और उनका वेस्ट लाइफ है वो इंक्रीज करता है। Most effective biocide for chrysanthemum silver nitrate है, यहाँ पर 25 ppm में करते हैं। आइडियल बड ओपनिंग सॉल्यूशन जो है वो बड को जो ओपन करता है वो सॉल्यूशन है वो एट एच क्यू सी है at the rate two hundred P P M plus two percent sucrose. Modified atmospheric storage condition improve the storage life up to seven days, ये भी आपको याद रखना है। Pot mums can be store up to two weeks at a temperature of four degree Celsius. Next हम बात कर लेते हैं थोड़ी वैरायटी की। जो Indian Institute of Horticulture Research varieties है वो इस प्रकार हैं: Arka Swarna, yellow gold, yellow star, red gold, Chandrika, Usha Kiran, Rakhi, Chandrakant, Arka Ganga, Kirti, Ravi Kiran, Pankaj, Indira, Arka pink star. तो गाइज़ ये कुछ वैरायटीज़ है। तो गाइज़ आज का सेशन यहीं ख़त्म करते हैं। तो कल हम पढ़ेंगे डहेलिया और यहाँ पर ऑर्किड। तो वीडियो का आप इंतज़ार करना। तब तक ले thanks and have a great day.